आज हम बात करेंगे रीट के रिवाइज रिजल्ट के बारे में। जो रीट का रिवाइज रिजल्ट है वो अभी 6 दिसंबर को जारी किया गया। ये आप यहाँ देख सकते हैं, डेट भी दी हुई है 6 दिसंबर 2021। इससे पहले जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था वो 2 नवंबर को डिक्लेयर हुआ था और उसके अकॉर्डिंग कट ऑफ बता दी गई थी और हमारी वेबसाइट पे जो हमारा यूट्यूब चैनल है उस पर अवेलेबल है, आप उसको देख सकते हैं। अब जो ये रिवाइज रिजल्ट आया है ये आया है लेवल टू के लिए। हुआ क्या है कि लेवल टू में पहले इंग्लिश का जो लेवल टू में भी सब में नहीं, इंग्लिश का जो क्वेश्चन पेपर है उसी में जो है रिवीजन आया है। इसको आप देख भी सकते हैं कि यहाँ अंग्रेजी का सीरीज़ का क्वेश्चन पेपर जो जे सीरीज़ है उसमें क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है। अगर हम बात करें तो अंग्रेजी विषय के सिर्फ एक प्रश्न के विकल्प में बदलाव किया गया है। प्रश्न पत्र की जे सीरीज़ के प्रश्न संख्या चौहत्तर, के सीरीज़ का प्रश्न संख्या इक्यासी, एल सीरीज़ का प्रश्न संख्या बहत्तर और एम सीरीज़ का प्रश्न संख्या पैंसठ, इसमें ही बदलाव किए गए। अगर मैं थोड़ा इसको इंग्लिश में बोल दूँ तो जे सीरीज़ में सेवेंटी फोर, के सीरीज़ में question number eighty one, L series में क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू और एम सीरीज़ में सिक्सटी फाइव है। इसमें चेंजेस किए गए। इसमें पहले ए और सी को विकल्प माना था, आंसर माना था, जिसको अब चेंज करके बी और सी कर दिया। और इसका जो असर है वो भी काफ़ी व्यापक है। अगर देखने को हम देखें, रीट लेवल टू के परीक्षा के संशोधित परिणाम से एक लाख इक्कीस हज़ार सत्ताईस, one lakh twenty one thousand twenty seven candidates को एक अंक का फ़ायदा होगा और thirty thousand three hundred ninety five candidates को एक अंक का नुकसान होगा। तो इसमें जो फ़ायदा नुकसान है वो काफ़ी बड़ा है, लेकिन इससे कट ऑफ की चेंजेस होने की कोई ख़ास चांसेस नहीं है। हमने कट ऑफ का वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है हमारे यूट्यूब चैनल पर, आप इसको देख सकते हैं। और मैं थोड़ा सा और भी अगर सेफ साइड में कहूँ तो जो लास्ट की कट ऑफ थी उससे आप दो से तीन परसेंट ऊपर कट ऑफ इस बार मान सकते हैं रहेगी, बशर्ते जो नंबर ऑफ़ सीट्स पे भी कुछ चीज़ें डिपेंड करेंगी। अगर मान लीजिए number of seats last time से ज़्यादा हो जाती हैं या लास्ट टाइम के बराबर हो जाती है तो हो सकता है लास्ट टाइम के अप्रॉक्सीमेट कट ऑफ जाए उससे थोड़ा नीचे चली जाए। लेकिन अगर जो सीट्स हैं वो काफ़ी कम रहती हैं, जैसे थर्टी वन थाउजेंड की बात चल रही है कि इकतीस हज़ार सीटें ही रहेंगी, अगर उतनी रहती है तो हो सकता है जो कट ऑफ है वो दो से तीन परसेंट जो पिछले साल, पिछली बार की जो कट ऑफ है उससे ऊपर जाए। ये हम आर एस के जो कट ऑफ है उसमें भी देख सके, देख चुके हैं कि काफ़ी अच्छा लेवल होने के बावजूद भी जो कट ऑफ थी काफ़ी ऊपर चली गई। तो नंबर ऑफ सीट्स पर काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा। एंड बेस्ट ऑफ लक, मुझे लगता है आपके लिए बहुत है और आपको कुछ जानना पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.